Hello friends, welcome back my channel Geography Exam Guru. आप सभी का मेरे चैनल पर welcome है। तो देखिए, मैं आप लोग को जो बिहार शिक्षक भर्ती का निकला हुआ है, अपने फॉर्म तो अप्लाई कर ही दिया होगा, तो उसका एग्ज़ाम जैसे अगस्त में होना है, तो देखिए, तो उसका तैयारी के लिए जो किरण इंस्टीट्यूट का है ये वाला देखिए, किरण पब्लिकेशन का है, बिहार शिक्षक माध्यमिक विद्यालय शिक्षक का है ये। तो मैं माध्यमिक वाला नाइन से टेन विषय सामाजिक विज्ञान, ये सेट बहुत ही अच्छा सेट है। इसमें एन सी ई आर टी और एस सी ई आर टी का chapter वाइज सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं, पाठ्यक्रम पर आधारित है। एंड प्रैक्टिस वर्कबुक में भी जो है उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। तो ये सेट अगर आप करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, और मैं रोज़ एक सेट आप लोग को इसका करवाऊंगी। और तो चलिए, बिल्कुल समय नहीं गंवाए हुए, बिना समय गंवाए आपको chapter वाइज पहले स्टार्टिंग में सामाजिक विज्ञान का करवाती हूँ। तो देखिए, ये chapter वन है class 9 का, भौगोलिक खोज। मार्को पोलो कहाँ का यात्री था? तो मार्को पोलो जो है वो पुर्तगाल के यात्री थे। नेक्स्ट है, यूरोपवासी ने कंपास का ज्ञान किनसे सीखा? यूरोपवासी ने कंपास का ज्ञान किनसे सीखा? तो देखिए, ये जो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? अरबों से सीखा। ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में फ्रांसीसी का आगमन कब हुआ? तो देखिए, भारत में फ्रांसीसी का जो आगमन हुआ था वो 1664 में हुआ था। कब हुआ था? 1664 में। विश्व का चक्कर किस यात्री ने सर्वप्रथम लगाया था? तो जो विश्व का चक्कर है वो सबसे पहले मैगलन ने लगाया था। ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेड इंडियन कहाँ के निवासी हैं? तो रेड इंडियन जो हैं वो कहाँ के निवासी हैं? अमेरिका के निवासी हैं। क्रिस्टोफर कोलंबस ने निम्नलिखित में से किसकी खोज की? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। किसकी खोज की थी? अमेरिका की। देखिए नेक्स्ट, ये class 9 का chapter 2 है, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम। ठीक है, तो अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम देखेंगे। class 9 का History का सारा chapter वाइज मैं आपको इसमें करवाऊंगी। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन है, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम से सप्तवर्षीय युद्ध में काफ़ी क्षति किन देशों को हुई? तो किसको हुई थी? इंग्लैंड को। सप्तवर्षीय युद्ध में सब सॉरी फ्रेंड्स, थोड़ा तबीयत खराब हो गया। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 2 नंबर, बोस्टन चाय की पार्टी की घटना कब घटी?
तो ये जो घटी थी 1773 में घटी थी बोस्टन टी पार्टी की। नेक्स्ट है, विश्व का प्रथम लिखित संविधान किस देश में लागू किया गया? तो विश्व का जो प्रथम लिखित संविधान है ये अमेरिका में, कहाँ पे? अमेरिका में लागू किया गया था। नेक्स्ट, अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? तो अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जॉर्ज वॉशिंगटन। क्या होगा? George Washington. अमेरिका का संविधान कब लागू हुआ? तो देखिए अमेरिका का संविधान जो है वो 1787 में लागू हुआ था। ये है अध्याय थ्री, फ्रांस की क्रांति। तो अध्याय थ्री में फ्रांस की क्रांति में पहला क्वेश्चन है, लुई सोलहवां किस वर्ष फ्रांस की गद्दी पर बैठा? तो ये फ्रांस की गद्दी पर 1774 में, 1774 में फ्रांस की गद्दी पर बैठा। किस शासक ने कहा मैं ही राज्य हूँ? तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो लुई चौदहवा होगा। लुई चौदहवा ने कहा था मैं ही राज्य हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौरवपूर्ण की घटना इंग्लैंड में कब घटी? तो गौरवपूर्ण की घटना इंग्लैंड में 1688 में कब घटी? 1688 में घटी। इंग्लैंड में संसदीय सुधार अधिनियम कब पारित हुआ? इंग्लैंड में संसदीय सुधार अधिनियम 1832 में कब पारित हुआ? 1832 में, 1832 में। स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व का नारा किस क्रांति से संबंधित है? तो देखिए स्वतंत्रता, बंधुत्व, समानता और बंधुत्व का नारा जो है ये फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांसीसी क्रांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1856 में हुई पेरिस की संधि के प्रमुख प्रावधान थे। ठीक है, तो इसके प्रमुख प्रावधान क्या थे? तो इस क्वेश्चन का देखिए आंसर हो जाएगा, क्या बोल रहा है, पहला में क्या है, सर्बिया की स्वतंत्रता को स्वीकार किया गया, काला सागर को तटस्थ घोषित कर दिया गया, रूस ने टर्की की ईसाई प्रजा के संरक्षण का अधिकार त्याग दिया, उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा उपयुक्त सभी। ठीक है, रूस ने टर्की की ईसाई प्रजा के संरक्षण का अधिकार त्याग दिया, प्लस काला सागर को तटस्थ घोषित कर दिया था और सर्बिया की स्वतंत्रता को स्वीकार किया गया था। तो ये चार तीनों ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, फ्रांसीसी क्रांति के परिणाम परिणाम है। तो फ्रांसीसी क्रांति के क्या परिणाम निकले? पहला है सामंती प्रथा का अंत हुआ। दो नंबर में कार्यपालिका, न्यायपालिका और व्यवस्थापिका को एक दूसरे पृथक कर दिया गया, लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता मिली, उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट अध्याय चार, ठीक है, अध्याय चार में देखिए विश्व युद्धों का इतिहास। ठीक, रूस जापान युद्ध कब हुआ? तो ऑप्शन ए 1902, 1905, 1914 एंड 1917। तो इसका आंसर हो जाएगा अब क्या, 1905। रूस और जापान का युद्ध जो है 1905 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिगुट सम्मेलन कब हुआ था? तो देखिए त्रिगुट सम्मेलन जो है 1882 में हुआ था। कब? 1882 में त्रिगुट सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट है, वर्साई की संधि में कुल कितने देश निर्णायक भूमिका निभा रहे थे? तो वर्साई के संधि में जो है तीन देश निर्णायक भूमिका निभा रहे थे। चार नंबर में है, किस वर्ष विश्वव्यापी आर्थिक मंदी आई थी? तो किस वर्ष आई थी विश्वव्यापी आर्थिक मंदी? 1929 में। 1929 में विश्वव्यापी आर्थिक मंदी आई थी। नेक्स्ट है, पर्ल हार्बर कहाँ स्थित है? तो पर्ल हार्बर जो है वो अमेरिका में है। कहाँ है? अमेरिका में। अध्याय पाँच, नाजीवाद। मुसोलिनी का संबंध किस देश से है? तो देखिए मुसोलिनी का जो संबंध है वो किस देश से है? इटली से है, फ्रांस से है, रूस से, अमेरिका से है। तो इसका आंसर होगा इटली से है। हिटलर का जन्म जर्मनी के किस शहर में हुआ था? तो हिटली हिटलर का जो जन्म है वो जर्मनी के ब्रोना शहर में हुआ था, ब्रोना शहर में। मीन कैम्प पुस्तक किसकी रचना है? मीन कैम्प जो है हिटलर की रचना है। मीन कैम्प किसकी रचना है? हिटलर की। हिटलर को चांसलर मनोनीत कब किया गया था? तो हिटलर को जो चांसलर है वो 1933 में, ठीक है, 1933 में किया गया था। जर्मनी की मुद्रा का नाम क्या था? तो जर्मनी की मुद्रा का नाम है पौंड। क्या है? पौंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट अध्याय छः है, अब वन्य समाज और उपनिवेशवाद, class 9 का करवा रहे हैं आपको। भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो देखिए भारत की जो भारत की सबसे बड़ी जनजाति जो है वो है भील। क्या है? भील जो है सबसे बड़ी जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन अधिनियम कब पारित किया गया? तो भारत में जो वन अधिनियम है 1865 में, 1865 में पारित किया गया। तमाड़ विद्रोह कब हुआ था? तमाड़ विद्रोह जो है 1789 में हुआ था। कब? 1789 में। कंध विद्रोह किस राज्य से संबंधित है? कंध विद्रोह जो है ओडिशा से संबंधित है। किससे? ओडिशा से। बिरसा मुंडा का जन्म झारखंड के किस गांव में हुआ था? तो बिरसा मुंडा का जन्म झारखंड में उलीहातू, ठीक है, उलीहातू गांव में हुआ था। नेक्स्ट अध्याय सात, शांति के प्रयास। संयुक्त राष्ट्र के कितने अंग हैं? संयुक्त राष्ट्र के छः अंग हैं। कितने अंग हैं? छः। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का जो मुख्यालय है वो जेनेवा है। कहाँ है? जेनेवा। कुवैत को इराकी सेना से कब मुक्त कराया गया? तो कुवैत को इराकी सेना से 1991 में मुक्त कराया गया। कब? 1991 में मुक्त कराया गया।
नेक्स्ट है, सुरक्षा परिषद में कितने देश अस्थायी सदस्य हैं? तो सुरक्षा परिषद में जो हैं पाँच सदस्य जो हैं वो अस्थायी सदस्य हैं। कितने? पाँच। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है 1945 में हुई थी, 1945 में। तो ये अध्याय आठ है, तो class 9 में टोटल आठ अध्याय है, तो मैंने पहले से लेके आठवें तक मैं आपको इसमें कराऊंगी। और नेक्स्ट में फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है class 10th का हिस्ट्री का पूरा वन से लेके जितना chapter है सारा कराऊंगी, ठीक है। तो देखिए ये जो है आठ अध्याय में जो पहला है कृषि और खेतिहर समाज, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कृषि की शुरुआत किस काल में हुई थी? तो कृषि की जो शुरुआत है वो किस काल में हुई थी? नवपाषाण काल में। कब हुई थी? नवपाषाण काल में। निम्न में से रेशेदार फसलें कौन सी है? तो देखिए जो रेशेदार फसलें जूट होगा, क्या होगा? जूट। उसके बाद है कपास उत्पादन का श्रेय किस किस सभ्यता की देन है? तो कपास जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता, कपास उत्पादन जो है सिंधु घाटी सभ्यता की देन है। नेक्स्ट है रबी फसल की कब बुआई की जाती है? तो रबी फसल की बुआई जो है वो अक्टूबर से नवंबर में की जाती है। कब? अक्टूबर से नवंबर में। नेक्स्ट है धान किस जलवायु की फसल है? शीत, शीत, विषुवत, उपोष्ण या उष्णार्द्र। तो धान जो है वो उष्णार्द्र, ठीक है, उष्णार्द्र जलवायु की फसल है। Thank you friends, thank you very much watching for my video. और अगर आप इसी तरह किरण का जो है madhyamik विद्यालय के लिए आगे और chapter देखना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा एंड लाइक कर दीजिएगा, ताकि मुझे पता चले कि आपके लिए ये क्वेश्चंस हेल्पफुल है। अगर आपके लिए हेल्पफुल होंगे तो मैं और आगे वीडियो बनाऊंगी। Thank you.